सितंबर 2016 में शुरू हुआ रोलांस जियो का सफर 31 मार्च 2017 तक काफी अच्छा रहा अपने फ्री 4G डेटा सर्विसेस से जियो ने इंटरनेट यूजर खासकर युवाउं को काफी आकरशित किया लेकिन 31 मार्च को जियो का फ्री ओफर खत्म हो रहा है जियो की फ्री सर्विसेस के लिए यूजर्स ने इसकी कुछ खामियों को नजर अंदास भी किया लेकिन अब जब जियो को इस्तमाल करने के लिए पैसे देने होंगे तो सब्सक्राइबर्स जियो की कोई भी कमी एग्नोर नहीं करना चाते और बहतर नेटवर्क और स्पीट के लिए वो जियो का दामन छोड किसी दूसरे नेटवर्क में जा सकते है मेभी यूजर को जब इतरे सारे उप्शन उसी रेट में मिल जाएं तो वो जियो का साथ छोड़ दे रिपोर्ट्स की बारे तो जियो के मुकाबले दूसरे ऑपरेटर्स की 4G स्पीच जाद अच्छी है ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि एक एपरिल से करीब 5 करोड यूजर्स जियो का साथ छोड़ दे न्यूस एक्सप्रेस की रिपोर्ट